पुस्पा impossible serial के सभी फैंस को मेरा नमस्कार तो फ्रैंस आज की एपिसोड की कहानी ठीक वहीं से सुरू हुई है जहांकि पिछले एपिसोड की कहानी खत्म हुई थी जानी कि पुस्पा घायल हाथों के साथ हॉस्पिटल में है उसका इलाज चल रहा है और वहाँ पर विरेन स पुस्पा को पिल्कुल ऐसी आखों से देख Utah कि पुस्पा अंदर से डरी और पुलीस जो है वह बार-बार पुस्पा से एक ही बात पूछ रही तो मुझे उस व्यक्ति का नाम बताुए पुस्पा वेलें से तल्वार की और देखती है लेकिन वो पुलीस को बता नहीं पाती है लेकिन पुलीस पूरी इमानदारी के साथ कहती है कि पुस्पा भेहन आप हमें थोड़ा सा भी हिंट्स देंगे तो इससे हमें बड़ी सहुलियत होगी उस व्यक्ति तक पहुचने के लिए जिसने आपके साथ ये चाल चल है वो भी उस समय पुस्पा भेहन जबकि उत्सो का महौल था जन्माश्ट में का तेवहार मनाया जा रहा था नाटिका में देखने के लिए इतने सारी लोग आई वे थे तब आपके साथ ये सब कुछ हुआ लेकिन पुलीस की इन सारी पातों पे पुस्पा लगतार चुप से जुगल को भी देख रहा है और पुस्पा को भी देख रहा है और आखोई आखों में यह कहने का प्रयास कर रहा है कि मैं क्या चीज हूँ वो तुम लोगों के अंदर है जो आज पुलीस के आगे तुम लोग कुछ बोल नहीं पा रहे हो अब दिल के अंदर चाहे जितना भी रखो मेरे खिलाफ पाते लेकिन मुह पर तो नहीं ला पा रहे हो ना जब पुलीस से पुस्पा कुछ नहीं कह पाती है तो पुलीस उसे कहती है तो फिर पुस्पा बहन जब आपको किसी पर सक ही नहीं है और आपको लगता है कि स्वभावी कृप से यह हाथ सा हुआ है ये मेरे पीता समान है उसके बाद मास्टर जी पेपर पे साइन कर देते हैं और पुलिस वहाँ से चली जाती है उसके बाद प्रण डॉक्टर साहब आते हैं तो पुस्पा तरप के कहती है डॉक्टर साहब मुझे यहां से जल्दी रिलीज कीजिए मैं वापस मुंबई अपन भी जा सकती है अब उसके पुस्पा के मुंबई जाने की बाद से विरेन से तेलवार काफी खुस हो जाता है कि चलो यहां का तमासा तो अब खत्म होगा ना उसके बाद वो पुस्पा से कहता है पुस्पा बैन आप मुंबई जाना चाहती है तो मैं ट्रेन से आपके जाने का प्रवंद यहां से कर देता हूं आपको वहां पे लेने के लिए अस्विन आ जाएगा वही अस्विन जो टॉप 10 कंपनी में काम करता है ट्रेपलम्मेंट अफसर के पोस्ट पर या फिर आपका बेटा दूसरा बेटा चिराग आ जाएगा जो कि नीज श्पॉट में इसके आटिस्ट का काम करता है या फिर रासी आ जाएगी कि बहुत बड़े कॉलेज में मास कम्मिनकेशन की पढ़ाई कर रही है अब यहां पे फुस्पा हैरान होती है कि उसके बच्चों के बारे में इतनी सारी डिटेल्स इसे कैसे पता है फिर भी वह कुछ नहीं बोलती है कल में डिशार्ज कर दूँगा और उसके बाद डॉक्टर साहब वहां से चले जाते हैं फिर विरेन सतेलवार कहता है कि पुस्पा भेन अब आप पटोले कैसे बनाओगे हाचसक कैसे चलाओगे मुझे आपके लिए बड़ा ही अफसोस हो रहा है फिर भी आपको कोई मदद की जरुवत हो तो आप उससे मदद ले सकती है उसके बाद विरेन सतेलवार वहां से चला जाता है विरेन सतेलवार के जाते के साथ ही जूगल का पूरा गुस्पा के उपर फूट पड़ता है वो पुस्पा पे नाराज होते वे कहता है ये क्या पुस्पा सामने से पुलिस साकर तुम्से पूछ रही थी कि तुमें किसी पर सक है कि किसे ने जान बुज के यह हादसा करवाया हो और तुम बातों को घुमा गई चुप रहा गई क्यूं नहीं कहा जबकि तुम इस जानती हो की ये सारा खेल विरेन भाई ने रचा था फिर क्यों क्यों छिपा गई अगर तुमने पुलीस को बता दिया होता ना तो पुलीस अपने तरीके से क्लू मिलने पे थोड़ा सा तुम बता देती तो वो खुद उस अपरादी को ढूंड लेती जिसने इतना बड़ा हाथसा किया है और विरेन भाई अपरादी है तो पुस्पा कहती है कि अगर मैं चुप रही और तुम को बुरा लग रहना तो लगे लेकिन मैंने क्यों चुप रहना उचित समझा ये तुम नहीं समझोगे तो जुगल कहता है कि मैंने समझूंगा तो बता ना क्यों चुप रही जबकि ये ये तेरे चुप तेरे कुछ कहने का समय था बोलती है कि मैं बहुत कुछ कह सकती थी और मेरा भी दिल कह रहा था कि मैं वो सारी बाते जो कह सकती हूं विरेन के सेतलवार के खिलाप कह दूँ लेकिन जानते हो मैं क्यों चुप रहे गई क्योंकि विरेन सेतलवार के खिलाप अगर मैं कुछ भी कहती तो फिर वो केस करता और ये केस लड़ते लड़ते रानकी और मुंबई करते करते मैं क्या पटोला बनाऊंगी क्या ये काम सुरू करूंगी और कहां से फिर इन तीनों बहनों को मुंबई ले जाके कुछ बड़ा करने की सोचूंगी इसलिए वो पावरफुल है और वो अपनी बुद्धी का इस्तमाल करके यही सही समझी कि चुप रहना ज़्यादा जरूरी है पुस्पा की बातों को अपने तरीके से जुगल समझता है और उसके बाद सांथ हो जाता है तो मास्टर जी कहते हैं कि अब पुस्पा को मुंबई ले जाने की जिम्मेदारी मेरी ह और हाँ जुगल तुम हमें इस्टेशन तक छोड़ देना उसके बाद मास्टर जी कहते हैं कि अब जाओ जुगल और आराम करो और उसके बाद जुगल वहां से चला जाता है और मास्टर जी कहते हैं पुस्पा तु पिलकुल मत घबड़ा मैं तुझे सही सलामत मुंबई पहुंचाऊंगा अब इसके आगे की कहानी में दिखाया गया है कि आयूसी जी अपने पती गौरब जी से कह रही है कि जब से मैं गोलू से मिले हूं ना जाने क्यों मेरा मन गोलू के पास ही लगा रहता है तो गौरब जी कहते हैं कि मैं मानता हूं कि तुम्हें गोलू से हो गया है लेकिन ये भी तो समझो कि महिंदर जी जिसे वो मा की तरह पाले हैं बचपन से उन्हें कैसा लगता होगा जब तुमने एडॉप्ट करने की बात कह दी तो आयूसी जी कहती है कि मैं उसे एडॉप्ट चरूर करना चाहती हूं लेकिन महिंदर जी से अलग थोड़ ही करूंगी लेकिन गौरब जी कहते हैं कि नहीं फिर भी ये गलत है आयूशी अगर तुम्हें बच्चा ही चाहिए तो हम अनाथासरम से ले लेते हैं तो उस पर आयूशी कहती है नहीं मैं अनाथासरम से नहीं लूँगी और उसके बाद वो गौरब जी के गले लगकर कहत कि आप कितने अच्छे हैं आप मेरे अतीत के बारे में सब कुछ जानते हैं कि किस तरह से मैं एक बच्चे की मा बनी और मेरी साथी उसके पिता से नहीं हो पाई और इतना सब कुछ जानने के बाद भी आप मेरे साथ कितना अच्छा से हर बात को मानते हैं तो गौरब जी कहते है कि तुम्हारा अतीत बीत चुका है मुझे तुम्हारे वर्तमान से मतलब है और भविस्य से मतलब है तुम मेरी पत्नी हो तुम्हें खुस रखना और तुम्हारी अवशक्ताओं को पूरा करना तुम्हारी इच्छाओं को पूरा करना मेरा धर्म है और इसलिए मैं कहता हू कि अनाथास्रम से एक बच्चा हम गोत ले लेते हैं और तुम देखना धीरे धीरे उस बच्चे से भी तुमें गोलू की तरह लगाओ हो जाएगा और फिर तुमें गोलू की याद नहीं आएगी गोलू को महिंदर जी के पास रहने दो और मेरी बात पे गोर करो लेकिन आयोशी जी अपने पती गोलू की बात नहीं मानती है वो कहती है कि मैं सिर्फ और सिर्फ गोलू से प्यार करती हूँ और मुझे गोलू ही चाहिए तो गोलू जी कहती है ये नहीं हो सकता है आयोशी प्लीज तुम गोलो के लिए ऐसा सोचना बंद करो सीन में दिखाया गया है कि अश्विन, चिराग, दीप्ती और रासी जन्मास्टमी के उत्सों के लिए नए नए सुन्दर कप्ड़े पहने वे हैं और काफी खुस हैं लेकिन उन्हें थोड़ा सा दुख हो रहा है क्योंकि पुस्पा नहीं है और मा के बिना उन्हें सुना सुना लग रहा है तभी अश्विन दिप्ती से कहता है फोन किया वो लोग आ रहे हैं ना साम को महत्सयों में जन्मास्टमी के उत्सों में तो दिप्ती कहती कि हाँ किया तो है लेकिन एक बर फिर से कॉल कर लेती हूँ और फिर उसके बार दिप्ती अपने मॉम और डैट को फोन लगाती है अब इदर मनीश जी और सुना बहन जो है वो लोग ब्रिक्फास्ट के टेबल पर बैठे वे हैं और तभी दिप्ती का फोन आता है तो सोनल जी फोन उठाती है तो कहती है कि अगर हमें साम को आने के लिए तुमने फोन किया है तो सुननो हम लोग आ रहे हैं और मैंने भी आने की पूरी तयारी कर ली है और खुद मैं भी चाहती हूँ कि तुम लोगों के साथ चनमास्ट मी मनाऊ दिखाया गया है कि पुषपा और जुगल गाड़ी में इस्टेशन के लिए जा रहा है यानि कि जुगल पुषपा को छोड़ने के लिए इस्टेशन जा रहा है जहां से कि मास्टर जी उसे साथ लेकर मुंबई चले जाएंगे तो रास्ते में जुगल एकदम से चुप है और उसे चुप देखकर पुषपा को अच्छा नहीं लग रहा है वो जुगल से कहती है कि तू इतना चुप क्यों है खोटे सिक्के तो जुगल कुछ नहीं कहता है बस खिड़की से बाहर गाड़ी से देखने लगता है पुषपा परिशान है और उसे मालूम है कि जुगल क्यों इतना चुप है क्योंकि जुगल चाहता था कि पुलीस को वो विरन सतिलवार के बारे में बताए और उसने नहीं बताया तो इसके कारण जुगल उससे नाराज है लेकिन पुषपा फिर भी जुगल को कहती रहती है कि कुछ तो बोल जुगल तब भी अपनी चुपी नहीं तोड़ता है तो पुषपा उसे मुस्कुराती हुई कहती है कुछ मत बोल तो सुबरा के बारे में ही बोल आकिर वो तेरी पत्नी थी जो भी तुझे उसके बारे में याद है अच्छी अच्छी बात है वो मुझे सुना तो जुगल कहता है कि मुझे सुबरा के बारे में कोई बात नहीं करनी है तो पुषपा कहती क्यों नहीं करनी है तो जुगल कहता है कि बस कहा ना तो उसे लगता है कि साथ सुब्रा के बारे में उसने बाच तो वो जुगल से कहती है कि ठीक है मैं सुब्रा के बारे में कोई बात नहीं करूंगी भूल हो गई सौरी तो जुगल कहता है कि कोई बात नहीं है कहता हूँ मैं ही तुम्हें सुनाता हूँ कुछ बाते हैं जो तुम्हारी और सुब्रा की बिल्कुल एक जैसी है बस उसे ही याद कर रहा हूँ चाहे औरतों को कितना भी सम्मानित करे नारी सक्ती का सम्मान करे लेकिन उन्हें महिलाओं का आगे बढ़ना अच्छा नहीं लगता है ठीक जैसे कि आज तुम्हारा उन्हें अच्छा नहीं लग रहा है वैसे उन्हें सुब्रा का भी पटोला के महिम को लेके आगे बढ़ना अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि तुम्हारी तरफ सुब्रा भी जो थी बहुत सारी महिलाओं को जोड ली थी अपनी मुहिम से और वो जिस तरह से आज तुम्हें पीछे रहे के धमका रहे ना ठीक ऐसे ही वो सुब्रा को भी धमका रहे थे और मैं उनसे जब बहस करने जा रहा था उनका सामना करने जा रहा था तो सुब्रा ने मेरा हाथ पकड़ लिया था और ठीक तुम्हारी तरह सुब्रा ने भी मुझसे कहा था कि बल से नहीं हमें बुद्धी से ये मुहिम को आगे ले जाना है अगर तुम बल का प्रयोग करोगे तो विरेन भाई से कभ को दिया और ये डर आज तक मेरे मन में है कि विरेन भाई कुछ ऐसा ना कर बैठे कि बस इसके बाद जुगल चुप हो जाता है उस पर समझ जाती है कि कहीं ना कहीं जुगल के मन में काफी डर बसा हुआ है जो कुछ उसने सुग्रा के साथ जहला है अब वो मेरे साथ नहीं चाहता है तो वो कहती है कि मैंने दिलिप को जहला है दिलिप मेरे तीनों बच्चों को मुझसे छीनना चाहता था पर मैंने उसके साथ अपनी बुद्धी से लड़ाए लड़ी है और अब सामने वीरेन से तेलवार है उसके साथ भी हम बुद्धी से लड़ेंगे तो गाड़ी से उतरते हैं और पुस्पा इस्टेशन की ओर चाती है अब आगे के द्रिश्रे में दिखाया गया है कि मम्मी के आने की खुसी में रासी और चिराग काफी खुस हैं और वो दोनों वर्क्सप को जो तानवाना का जो वर्क्सप है पटोला बनानी के लिए जो पुस् से तो राशी कहती है कि नहीं भाई जब से अश्विन भाई और दिप्ती भावी ने पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट लिखवाया है तब से कोई मैसेज नहीं आया है फिर भी ना चाहते हुए भी ध्यान उधर चला ही जाता है तभी वहां पर सुसीला आती है और खुस होत है कि काकी मैं आपका साथ कैसे नहीं देता और आगे भी जहां कहीं भी आपको मेरे साथ की जरुवत होगी मुझे बेही चक कहिएगा मैं हमेशा आपकी सेवा में हाजिर रहूंगा और हर काम करूंगा जो भी आप चाहेंगी उसकी बाद सुसीला चली जाती है तो चिरा कहत बापोध्रा काका की बारी है तो राशी कहती है तुना बापोध्रा काका के भी दिल को जीत लेगा अब आगे के दृष्य में रांकी गाउं का दिखाया गया है यानि की विरेंज सितलवार के वर्क्सॉप में महिलाएं जो हैं आपस में पाते करती हैं वह इंदू से पर पता नहीं किसने मुझे फोन पर बात बताई उस दिन और मैं जशोदा का रॉल भी नहीं कर पाई तो वह महिलाएं जो हैं वह समझ जाती है कि कहीं ना कहीं जुगल और पुस्पा बहन जो बात बोड़ी थी वह बिल्कुल सही है जुगल ठीक कह रहा था कि इंदू का कोई बेटा उटा बिमार नहीं है तभी ये महिलाएं जब वहां पर बात कर रहे होती है तभी वहां पर विरेन से तलवार आता है और इंदू से कहता है कि जाने दीजे इंदू बहन आपका रॉल ये शोदा का पुस्पा ने निभा दिया अब देखे जो घटना पुस्पा के सा घटी उसका हाथ खायल हुआ अगर आप जसोदा का रॉल करती तो आपके साथ ये हाथसा होता सोचिए कि इश्वर ने आपको ये घटना घटाई गई है और हमें मालूम है कि अगर इंदू बहन जसोदा का रॉल करती तो ये घटना कभी नहीं घटती चुकि पुस्पा बह कहती है कि आप जो समझ रहना बस मैं वही कहना चाहती हूं उसके बाद चंद्रिका वहां से चली जाती है तो विरेंज शतेलवार कहता है कि मैं बहुत संभलने की जरूरत है ये जो स्वालंबन की आग पुस्पा सबके अंदर जला के गई है ये उसी का दिखाई दे रहा है इतनी एठी वरना ये चंद्रिका कल तक मुझे कुछ नहीं कह पाती थी उसके बाद वहां से बाकी महिलाएं भी चली जाती है और सुनील से विरेंज सतेलवार कहता है कि इन महिलाओं के पंक मत निकलने दो जितना हो सके इधी पुस्पा से दूर करने की कोसिस करो वरना पूरी सियासत में आग लगा देगी तो फ्रेंट्स आज की कहानी बस यहीं तक थी तो आगे के एपिसोट में हम लोग देखेंगे कि आगे क्या होता है विरेंज से तिलवार का तो आज के लिए बस इतना ही अगले एपिसोट के साथ मैं फिर मिलूंगी नहीं कहानी के साथ तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड्स